स्टार्ट। कहते हैं कि बुरा वक्त कभी वक्त देखकर नहीं आता है। विपरीत हालात के सामने एक व्यक्ति हार जाता है, दूसरा हिम्मत और साहस के साथ मुकाबला करता है। सामना करने के लिए आत्मसंयम होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जो लड़ता है, जो संघर्ष करता है, उसे आगे बढ़ने का रास्ता भी मिलता है। जीवन में हर मोड़ पर बदलती परिस्थितियों में कुछ ना कुछ घटनाएँ होती रहती हैं। जीवन संघर्ष का नाम है और इसके हर कदम पर व्यक्ति को तरह तरह के अच्छे बुरे हालात का सामना करना पड़ सकता है। कभी कभी व्यक्ति के जीवन में ऐसे अवसर आते हैं जब आर्थिक स्थिति खराब होने से, असाध्य बीमारी होने से, व्यापार में घाटा होने से, बेरोजगार होने के कारण कठिन परिस्थितियाँ उसके सामने मुंह खोलकर खड़ी हो जाती हैं। ऐसी स्थिति में कई व्यक्ति मानसिक रूप से टूट जाते हैं और कोई फैसला नहीं ले पाते हैं। यह चीज़ परिवार के लिए घातक बन जाती है। लेकिन ऐसे भी कई लोग होते हैं जो इस तरह के बुरे वक्त में गजब की हिम्मत और साहस दिखाते रहते हैं। वे हार नहीं मानते और इन परिस्थितियों से लड़ते रहते हैं। परिवार को भी इसके लिए प्रेरित करते रहते हैं। वह बड़े शहर के रहने वाले हैं और परिवार भी समृद्ध है। पिता बड़े व्यापारी होते हैं जिनका नाम पूरे शहर में मशहूर होता है। अचानक परिवार का मुखिया परिवार को छोड़कर चला जाता है। परिवार पर दुख का पहाड़ टूट पड़ता है। हर छोटी बड़ी चीज़ के लिए मोहताज होना पड़ता है। बड़े शहर का महल नुमा घर छोड़कर छोटे शहर के छोटे घर में आना पड़ता है। वह परेशानियों के बावजूद हिम्मत नहीं हारता है। ठीक उसी तरह जिस तरह दूरदर्शन द्वारा मनोरंजन के लिए विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों में कलाकार लड़ते हैं, बुरे हालात से लड़ते हैं। इन अच्छी बातों से हमें शिक्षा लेना चाहिए। ज़िंदगी में खुश रहने का बहुत बड़ा महत्व है। हमारी ज़िंदगी में जुड़ा हर फैसला आपका अपना होना चाहिए। आपकी ज़िंदगी के बारे में दूसरे लोग निर्णय लेंगे तो आप कभी ज़िंदगी को खुश होकर नहीं जी पाएंगे। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए खुश रहना बेहद ज़रूरी है। वह चाहे नौकरी पेशा आदमी हो, मजदूर आदमी हो, कामकाजी महिला हो, गृहिणी हो, घरेलू नौकर या नौकरानी हो। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि खुद की छोटी मोटी सफलता और बेहतरी के लिए लक्ष्य बनाकर लक्ष्य को पाने का प्रयास करें। अपनी छोटी छोटी कामयाबी से आपको बेहद खुशी मिलेगी। अगर ज़िंदगी में कभी असफलता का सामना करना पड़े तो हमें हिम्मत हारने के बजाय उससे संघर्ष कर दोगुने उत्साह के साथ आगे बढ़ना चाहिए। मैं आशा करती हूँ कि सफलता आपके कदम चूमेगी। आदरणीय महोदय, भूमि सुधार से संबंधित अब तक के अनुभव के आधार पर राज्य सरकार ऐसी पहल करने जा रही है। सरकार की इस पहल से भूमि सुधार कार्य टकराव के स्थान पर सुलह से संपन्न हो सकेंगे। इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि इस कार्यशाला के माध्यम से गुण दोष के आधार पर कृषि उत्पादन बढ़ाया जा सकता है। इस प्रकार से बटाईदारी, रैयतदारी की समस्या का समाधान किया जा सकता है। इसी पहल के शुभारंभ के रूप में आठ या नौ जुलाई को राजधानी में एक कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें देश के ख्याति प्राप्त कृषि पंडित भाग ले रहे हैं, भू सुधार विशेषज्ञ भाग ले रहे हैं। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि कुछ केंद्रीय अधिकारी भी भाग लेंगे। हमारा प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहाँ के कुछ क्षेत्रों में सबसे अधिक प्रगतिशील भूमि संबंधी कानून प्रचलित है। यह हमारे लिए खुशी की बात हो सकती है, परंतु वहीं ऐसा राज्य है जहाँ प्रमुख कृषि फसलों की उत्पादकता औसत से भी कम है, इसलिए यह दुख की बात हो सकती है। इस कानून के जरिए प्रदेश में खेती बाड़ी की स्थिति की ज़मीन से जुड़ी वास्तविकताओं को सुधारा जा सकता है, जिससे इस क्षेत्र में कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन दिया जा सके। किन उपायों में खेती बाड़ी से जुड़े कार्यों में लगे विभिन्न लोगों को किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक लाभ देना निश्चित किया जा सकता है। पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों से क्या सीखा जा सकता है, जहाँ पर विकास और कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए भू कानूनों को सशक्त हथियार के रूप में उपयोग किया गया है। ऐसे अनुभवों को किस तरह से अपने प्रदेश की स्थितियों के अनुसार तब्दील किया जा सकता है। भू सुधार और कृषि उत्पादकता विषय पर आयोजित इस कार्यशाला में ऐसे मुद्दों पर विचार होना चाहिए। हालांकि किसी भी रूप में रैयतदारी को सरकार के किसी भी कानून में मान्यता नहीं दी गई है, फिर भी यह माना जाता है कि बटाईदारी रैयतदारी अनेक भागों में व्यापक रूप से प्रचलित है। वर्तमान सरकार प्रदेश में भूमि सीलिंग कानूनों के क्रियान्वयन में धीमी रफ्तार को लेकर भी चिंतित हो रही है। यह प्रदेश के लिए कोई सांत्वना की बात नहीं है। यही नहीं, देश के प्रायः सभी भाग में भूमि सीलिंग कानूनों के क्रियान्वयन की गति धीमी रही है। मुख्यमंत्री ने पश्चिम बंगाल में क्रियान्वित बरगा अभियान के अध्ययन के लिए हाल ही में पहल कर चुके हैं, जिसका उद्देश्य यह पता लगाना था कि इससे हमारा प्रदेश क्या सबक ले सकता है। भारत सरकार ने भी हाल में अनुशंसा की है कि पश्चिम बंगाल में चलाए गए बरगा अभियान की तर्ज पर छद्म रैयतदारी का पता लगाने के लिए मुहिम चलाई जाए। माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं अपने क्षेत्र के बारे में कुछ याचिकाएं प्रस्तुत करना चाहता हूं। सड़क मार्ग के बीच।
नदी पर पुल निर्माण किए जाने से संबंधित, डामरीकरण किए जाने से संबंधित, चौड़ीकरण किए जाने से संबंधित, आंगनवाड़ी भवन निर्माण किए जाने से संबंधित, हैंडपंप खनन किए जाने से संबंधित याचिकाएँ प्रस्तुत करता हूँ। माननीय खाद्य मंत्री जी, प्रदेश में प्रति यूनिट खाद्यान्न बढ़ाए जाने के संबंध में उल्लेख नहीं है। प्रत्येक ज़िले में गेहूँ, चावल, शक्कर एवं केरोसिन का कोटा बढ़ाए जावे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों में साबुन, तेल इत्यादि रखने की व्यवस्था की जाए।